सब्सक्राइब करिए कुक विद ज़ोया को और बेल आइकन को दबाइए ताकि मेरी कोई लेटेस्ट वीडियो आपसे मिस ना हो।
अस्सलाम वालेकुम, कुक विद ज़ोया के किचन में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने जा रही हूँ mutton pulao बनाने की रेसिपी। बहुत इजी और क्विक बन के रेडी होने वाली ये रेसिपी है। तो चलिए इसे हम झटपट से बनाना स्टार्ट करते हैं। Mutton pulao बनाने के लिए हम यहाँ पे मटन लिए हैं। ये हड्डी वाला मटन है, अगर आप चाहें तो विदाउट हड्डी वाला भी ले सकते हैं। तो ये आधा किलो से यानी 500 ग्राम से ज़्यादा मटन है। अब यहाँ पे कुछ मसाले लिए हैं। वन टेबल स्पून काली मिर्च है, वन टेबल स्पून यहाँ पे garam masala powder है, थ्री टेबल स्पून धनिया पाउडर है और नमक हम अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें शामिल कर देंगे ये सारे मसाले। मैं यहाँ पे 200 ग्राम दही ली हूँ, तो दही भी इसमें हम शामिल कर देंगे। अब यहाँ पे हम अदरक और लहसुन का पेस्ट लिए हैं। ये थ्री टेबल स्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट है, इसमें हम ये भी शामिल कर देंगे। ये जो पुलाव है ये बहुत कम वक्त में बनता है, लेकिन बहुत ही लाजवाब बन के तैयार होता है। यहाँ पे चार मीडियम साइज़ का प्याज लिए हैं बारीक चॉप करके, और आधा प्याज इसमें हम शामिल करेंगे, आधा हम साइड में रखेंगे आगे के प्रोसीजर के लिए। यहाँ पे मिर्च मैं अपने हिसाब से ले रही हूँ। यहाँ पे पुदीना है, तकरीबन दो मुट्ठी भर के हम पुदीना बारीक चॉप करके लेंगे और यहाँ पे सात से आठ जो है हरी मिर्चें हम इसमें शामिल करेंगे। अगर आप चाहें तो तीखा आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। तो ये सारे मसाले और ये मिर्च वगैरह डाल के हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये देखिए मसाले और जो मटन है वो अच्छे से हम मिक्स कर लिए हैं। तो इसे हम एक साइड में रख लेते हैं। यहाँ पे काजू है तकरीबन आठ से नौ और वन टेबल स्पून जो सफ़ेद तिल होता है उसे हम गर्म पानी में भिगो कर रखे थे दस मिनट के लिए। तो इसका हमें एक प्योरी तैयार करना है। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से ये प्योरी तैयार हो गई है। तो इसे भी हमें इसमें शामिल कर देना है। तो ये काजू और तिल का जो पेस्ट है इसमें हम शामिल कर दिए हैं और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इसमें काजू और तिल का जो पेस्ट था हम डाल के अच्छे से मिक्स करके और इसे कवर करके हम दस से पंद्रह मिनट रखेंगे। अगर आपके पास टाइम है तो आप आधा घंटा भी इसे रख सकते हैं। तो मैं इसे तकरीबन पंद्रह मिनट तक रखी हूँ। तो अब इसे एक कुकर में हम ट्रांसफ़र करेंगे और इसमें हम एक से डेढ़ गिलास पानी जो है वो ऐड कर देंगे और इसका लीड लगा के तीन से चार सीटी लगने तक इसे हमें पका लेना है। अगर आपका मटन नहीं गलता है तीन से चार सीटी में तो आप एक दो सीटी और उसमें लगा सकते हैं। तो पानी डाल के इसे हम इस तरीके से मिक्स करेंगे और लीड लगा के इसे हम तीन से चार सीटी लगने तक पका लेंगे।
तो जब तक हमारा मटन गल रहा है, सीटी लग रही है, तब तक हम यहाँ पे एक बड़ा सा बर्तन लिए हैं जिसमें हमें पुलाव तैयार करना है। तो हम यहाँ पे तेल का इस्तेमाल थोड़ा ज़्यादा करेंगे। पुलाव में तेल ज़्यादा डालें तो पुलाव का जो टेस्ट है वो ज़्यादा अच्छा हो जाता है और पुलाव सॉफ्ट भी होता है। तो यहाँ पे तकरीबन मैं हाफ़ cup oil इसमें शामिल कर दी हूँ। अब यहाँ पे हम खड़े मसाले जो हैं उसमें शामिल करेंगे। वन टेबल स्पून जीरा है आ, काली मिर्च है तकरीबन आधा चम्मच, चार से पाँच सफ़ेद इलायची है, दो से तीन बड़ी इलायची लेंगे और दालचीनी का टुकड़ा हम इसमें शामिल करेंगे दो से तीन इंच तक का। तेज़ पत्ता भी इसमें हम डालेंगे चार से पाँच। तो ये सारे मसाले जो है हमें हल्के हल्के भुनना है। तकरीबन एक से दो मिनट इसे लो फ्लेम पे हम इसी तरीके से भुनने देंगे। तो यहाँ पे देखिए मसाले हमारे किस तरीके से फ्राई हो रहे हैं और इसमें से अच्छी खुशबू भी आने लगी है। जो हम प्याज बचा के रखे थे साइड में, वो प्याज हमें इस oil में डाल देना है और इसे भी हमें लाइट गोल्डन होने तक भुनना है। तो हमारा प्याज जो है भुना रहा है तो अब हम चेक कर लेते हैं कि जो हमारा मटन है वो गल चुका है कि नहीं। तो इस तरीके से इसका लुक हुआ है और ये इस पहले हम सबसे पहले इसे मिक्स कर लेंगे और एक पीस लेंगे मटन का और चेक करेंगे कि ये कुक हुआ है कि नहीं अच्छे से। तो इस तरीके से हम चेक कर लेंगे और मटन जो हमारा है वो अच्छे से गल चुका है। तो इसे हम साइड में रखते हैं। तो यहाँ पे हमारा प्याज जो है वो भी देखिए अच्छे से कलर छोड़ दिया है। बहुत ज़्यादा इसे हमें नहीं फ्राई करना है, कलर बहुत ज़्यादा चेंज नहीं करना है। तो जो हमारा मटन और ग्रेवी है, उस सारे मटन और ग्रेवी इस प्याज में हमें डाल देना है। तो अच्छे से इसे डाल के और इस तरीके से इसे हम मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे हम जो हमारा मटन और ग्रेवी है इसमें हम शामिल कर दिए हैं। लीड लगा के इसे हम मीडियम टू लो फ्लेम पे दो से तीन मिनट पकाएंगे, क्योंकि मसाले हमें बहुत ज़्यादा नहीं भुनना है। हम इन मसालों को मटन के साथ ऑलरेडी पका चुके हैं इसलिए। तो आप ये देख पा रहे हैं कि जो तेल है वो अच्छे से ऊपर अपनी तरी छोड़ दिया है। तो इसका मतलब ये है कि जो हमारा मटन और मसाला है वो अच्छे से पक चुका है। तो इस पॉइंट पे हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो मैं यहाँ पे पाँच से छः गिलास जो है वो पानी इसमें शामिल करूँगी, क्योंकि मैं चार गिलास इसमें चावल डालने वाली हूँ तो छः गिलास तो पानी इसमें जाएगा। तो छः गिलास पानी मैं इसमें शामिल कर दे रही हूँ और एक बार और इस तरीके से मिक्स करके और लीड लगा के इसमें बॉईल आने तक इसे पकने देंगे।
तो यहाँ पे अब हम जो है वो चावल का इस्तेमाल कर रहे हैं पुलाव में डालने के लिए। तो मैं यहाँ पे चार गिलास जो नॉर्मल चावल होता है हमारे घरों में, वो चावल का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो बासमती राइस से भी ये पुलाव बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पे चार गिलास चावल ली हूँ। इसे अच्छे से वॉश करके और दस मिनट के लिए मैं भिगो कर रख दी थी। सारे चावल इसमें हमें ट्रांसफ़र कर देना है और हल्के हाथ से इस तरीके से इसे चला लेना है और इसे मीडियम टू लो फ्लेम पे ढक के तकरीबन तीन से चार मिनट पकने देना है। तो तीन मिनट हो चुका है और आप ये देख पा रहे हैं कि जो हमारा चावल है वो पूरा पानी जो है वो सोख कर लिया है। तो अब इस पॉइंट पे हमें फ्लेम जो है एकदम लो करना है और मैं यहाँ पे सौंफ को रोस्ट करके और उसका फ़ाइन पाउडर बना ली हूँ। यहाँ पे मैं वो सौंफ का पाउडर इसमें शामिल करी हूँ ताकि जो पुलाव की खुशबू है वो और डबल हो जाए। तो इसमें आप चाहें तो दो से तीन चम्मच ये पाउडर शामिल कर सकते हैं खुशबू के लिए। तो डालने के बाद पाउडर जो है हल्का सा इसे इस तरीके से हमें ऊपर नीचे मिक्स कर लेना है। तो ये मैं इस तरीके से इसे मिक्स कर ली हूँ और हमारा जो फ्लेम है वो एकदम लो रहना चाहिए क्योंकि ये जो पुलाव है इसका जो स्टीम रहेगा उसी से ये पकेगा। वन टेबल स्पून मैं यहाँ पे केवड़े का जो पानी होता है, केवड़ा एसेंस, वो मैं इसमें शामिल कर रही हूँ। तो शामिल करने के बाद अब इसके ऊपर हम एक कोई भी आप चाहे तो टावल हो या कोई रैप हो, इस तरीके से इसे रैप कर देंगे और इसका जो लीड है ऊपर रख के और इसे हम तकरीबन छः से सात मिनट लो फ्लेम पे पकने देंगे। तो यहाँ पे तकरीबन सात मिनट हो चुका है। अब मैं आपको इसका फ़ाइनल लुक दिखाती हूँ कि ये पुलाव अच्छे से बना है कि नहीं। तो लीड ओपन करके और चेक करते हैं कि ये जो पुलाव है वो रेडी हुआ है कि नहीं। तो यहाँ पे एक बार और हमें इस तरीके से इसे हल्का हल्का मिक्स करना है और जो चावल है वो बहुत अच्छे से पक चुका है और इसके जो एक एक दाना है वो भी देखिए किस तरीके से खिला खिला है और सौंफ और केवड़ा एसेंस डालने से इसकी खुशबू और बढ़ गई है। तो इस तरीके से मैं इसे प्लेट में जो है वो डिश आउट कर रही हूँ और आप देखिए कि हमारा फ़ाइनल लुक पुलाव का किस तरीके से है। तो इसी तरीके से ये पुलाव आपको बनाना है। यहाँ पे जो है मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए पुलाव बहुत ही टेस्टी और लाजवाब बन के तैयार हुआ है। यहाँ पे दही का रायता भी है। तो इसी तरीके से आप ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करिए। तो अगर ये मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक करिए।